Two plano-concave lenses of glass of refractive index 1.5 have radii of curvature of 20 cm and 30 cm. They are placed in contact with curved surfaces toward each other. इनकी curved surface एक दूसरे की तरफ है and space between them is filled by the liquid 4/3 के म्यू से भर दिया गया है। Find focal length of the lens system. देखो सबसे पहले तो हमको इसका एक पिक्चराइजेशन करना होगा। ये पूरी पिक्चर है क्या? हमारे पास में एक कॉन्केव lens है, plano-concave lens है ना, जिसकी रेडियस ऑफ curvature 20 centimetre है, और हमारे पास में एक कोई दूसरा कॉन्केव lens है, plano-concave lens, जिसकी फोकल लेंथ, जिसकी ये रेडियस ऑफ curvature 30 centimetre है, इसकी 30 है एंड इसकी 20 है। ओके, अब देखो हमको क्या बोल रहा है, इसके बीच में mu is equals to 4/3 का एक मीडियम फिल कर दिया। Mu is equals to 4/3 का मतलब होता है कि मैं यहाँ पर एक लिक्विड फिल कर देता हूँ। ये लीजिए, mu is equals to 4/3 पानी का refractive index होता है ना, तो हमने यहाँ पे वाटर भर दिया एक तरीके से, तो एक lens ये बन गया, एक lens तो ये बन गया lens नंबर 1, ये lens नंबर 2 और ये lens नंबर 3, ये तीन लेंसेज हो गए हमारे पास में। ओके, अगर मेरे को इनका इक्विवेलेंट फोकल लेंथ चाहिए तो 1 upon F is equals to 1 upon F1 plus 1 upon F2 plus 1 upon F3 का फॉर्मूला लगेगा। ये तो तय हो गया, ठीक है। अब मुझे इन तीनों की फोकल लेंथ निकालनी होगी। मैं सबसे पहले इस वाले पार्ट का फोकल लेंथ निकालता हूँ जिसका ये वाला रेडियस इस तरफ से 20 cm हो। तो सबसे पहले मैंने ये lens बनाया, plano-concave lens. यार क्वेश्चंस करते समय तो उनके फॉर्मूले पता होने चाहिए। बताओ इसका फॉर्मूला क्या होता है plano-concave lens का फोकल लेंथ का formula? F is equals to R upon mu minus 1 होता है विद माइनस साइन। Are कितना है 20 cm, mu कितना है 1.5 माइनस 1 माइनस 20, 1.5 में से 1 घटा हुआ तो 0.5, तो ये माइनस 20, 0.5 का मतलब हाफ होता है, तो ऊपर जाके माइनस 40 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो ये मेरे पास में माइनस 40 आ गया, ये लीजिए माइनस 40। ओके, अब एक काम करते हैं, इस F2 की कहानी बाद में करेंगे, पहले F3 की कहानी को सॉल्व कर लेते हैं। इसका रेडियस ऑफ curvature 30 centimetre है। अब अंतर इतना सा है यार दोनों में कि ये जो बनाया था इनका ये बस फेस का जो डायरेक्शन है वो अलग अलग है। ये लीजिए, ठीक है, फॉर्मूला वही चलेगा, R upon mu minus 1।
और विद यहाँ पे माइनस साइन। इसका आर 30 cm है, 1.5 minus 1 minus 30, this is 0.5, 0.5 का मतलब होता है हाफ, ये चला गया ऊपर तो -60 cm. ये लीजिए, हमने ये वाला काम भी कर दिया, -60। अब जो हमारा सबसे तगड़ा काम है वो बाकी है, ये वाला है ना, इसकी focalength निकाल लेते हैं। इसके दोनों तरफ की जो रेडियस ऑफ curvature है ना वो अलग अलग है। इसमें तो डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया, बट अगर अलग अलग रेडियस ऑफ curvature हो तो हम लोग कैसे निकालें। ये वाला हमारे पास में प्लेनो, मतलब ये वाला हमारे पास में कॉन्वेक्स lens है, बाई कॉन्वेक्स, दोनों तरफ से कॉन्वेक्स, एंड इसकी रेडियस ऑफ curvature जो है यहाँ की 20 है और इस वाले हिस्से की 30 है। ऑब्वियसली हमारे काम में आने वाला है lensmakersformula. Lensmakersformula tools आपके पास में बिल्कुल तगड़े होने चाहिए। अगर फॉर्मूले सही तैयार है ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं। फॉर्मूला होता है mu minus 1, 1 upon R1 minus 1 upon R2। और ray optics का तो कोई भी क्वेश्चन हो यार, साइन कन्वेंशन का अच्छे से यूज करना आना चाहिए। अब R1 और R2 की डायरेक्शंस भी यहाँ पे मेरे को लिखनी पड़ेगी, साइन लिखने पड़ेंगे, मतलब क्या साइन हो गया। मैंने एक्सेस बना ली और यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख दिया। अगर इस ऑब्जेक्ट से रे निकलती है तो पहले इस सरफेस पे टकराती है। इस सरफेस का रेडियस ऑफ curvature कैसे मेजर किया जाएगा? ये जो स्फेयर का पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, जिस पूरे स्फेयर का पार्ट है, जिस पूरे गोले का पार्ट है, उस पूरे गोले का सेंटर यहाँ कहीं होगा। चलो पहले तो मैं पूरा गोला बनाता हूँ इसका, इसका पूरा गोला बनाया, ये इसका पोल और ये इसका सेंटर ऑफ curvature. हमेशा मैं डिस्टेंसेस मेजर करने के लिए पोल से सेंटर ऑफ curvature की तरफ आता हूँ। तो मैं रेडियस ऑफ curvature को मेजर करने के लिए पोल से सेंटर ऑफ curvature की तरफ जा रहा हूँ। इंसिडेंट रेस भी इधर ही आ रही है, तो जो मेरा R1 आएगा वो प्लस are आएगा, प्लस 20। तो म्यू की वैल्यू 4/3 minus 1, this is plus 20, है ना। जो जो चीज़ें आती जा रही हैं तैयारी करके रखते जाओ। यहाँ पर R2 की वैल्यू पुट करनी है। R2 मतलब इस सरफेस का रेडियस ऑफ curvature. ये वाली जो सरफेस है, जिस बड़े स्फीयर का पार्ट है वो स्फीयर ऐसा होगा, उसका सेंटर यहाँ होगा। तो जिस बड़े स्फीयर का पार्ट है पहले वो बड़ा स्फीयर बनाओ, ये लो, इसका सेंटर ऑफ curvature होगा और इसके पोल से इसके सेंटर ऑफ curvature की तरफ आओ मेजर करने के लिए। आपकी रेज लेफ्ट टू राइट जा रही थी, आप राइट टू लेफ्ट आ रहे हो, मतलब R2 की वैल्यू माइनस में आएगी, -30 cm. ये लीजिए -30 centimetre. Okay, 4/3 minus 1 मतलब 1/3। ये साइन कन्वेंशन अच्छे से आ गए ना, this is very important है ना। कोई भी दिक्कत हो तो रिवाइंड करके फिर से देख लेना वीडियो को और खुद करके देखना इस क्वेश्चन को बाद में। ये 60, ये 3 और ये 2, 1/3, ये 5 और ये 60।
12 5 60, 1/36, मतलब Focalength इसकी 36 cm आ गई प्लस में। ये था तगड़ा काम, मेहनत वाला काम था ना, ये काम अपन लोगों ने बहुत अच्छे से कर लिया। ये लीजिए हमारे पास में इसका 36 आ चुका है, तो ये इसकी वैल्यू 36 पुट कर दीजिए। अब एलसीएम ले लीजिए, 360 ले लो, ओके, -9, ये +10 और ये -6, तो ये -15 plus 10 upon 360 -5 upon 360। Focal length आ जाएगी इसकी 360 अपॉन 5 विद माइनस साइन, तो ये आ जाएगा 7 and 2 -72 centimetre. So the correct answer of this question is -72 centimetre. अगर मैं इसके ऑप्शंस को चेक करता हूँ तो correct answer is -72 centimetre. This is the correct answer of this question. तो देखो बहुत ही मज़ेदार सा सवाल था, I hope आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा इस क्वेश्चन को। बहुत शानदार, बहुत शानदार, मतलब I really enjoyed. मैं जब इस क्वेश्चन को करता हूँ या कभी मैं सॉल्व करवाता हूँ उसको, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इस क्वेश्चन से एक स्टूडेंट के सारे कॉन्सेप्ट जो है ना वो क्लियर हो जाते हैं। तो जब जब कभी आप रिवीजन करो ना इस पर्टिकुलर टॉपिक का, तो इस क्वेश्चन को जरूर लिया करो अपने रिवीजन में, है ना। ये आपके साइन कन्वेंशन से रिलेटेड, Focalength से रिलेटेड, सब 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 चीज़ें बिल्कुल क्लियर कर देगा। खूब मेहनत करो यार। Thank you so much, God bless you and love you.